कपास की कीमतों में पिछले कुछ दिनों से तेजी देखने को मिल रही है। दरअसल बाजार में व्यापारियों की ओर से उम्मीद की जा रही है कि फरवरी में भारत का कपास निर्यात दो साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच जाएगा, क्योंकि विश्व बाजारों में कपास की कीमतों में तेजी ने एशियाई खरीदारों का रुख भारत की ओर मोड़ दिया है, जो पहले ब्राजील और संयुक्त राज्य अमेरिका से फाइबर खरीदते थे, क्योंकि भारतीय कपास उन्हें सस्ती पड़ रही है। वहीं यू एस में इस महीने कपास का वायदा भाव सत्रह महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। आपको बता दें कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कपास उत्पादक भारत फाइबर निर्यात करने के लिए जहां पहले संघर्ष कर रहा था, अब वैश्विक कीमतों में तेज वृद्धि आने के बाद खरीदारों ने भारत की तरफ रुख करना शुरू कर दिया है, जिससे भारत की कपास विदेशियों के लिए आकर्षक बनी हुई है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि फरवरी में भारतीय व्यापारियों ने चीन, बांग्लादेश और वियतनाम को चार लाख गांठ यानी कि अड़सठ हजार मीट्रिक टन कपास निर्यात करने के अनुबंध पर हस्ताक्षर कर दिए हैं, जो फरवरी दो हज़ार बाईस के बाद से सबसे अधिक है। वहीं भारतीय कपास अब बहुत कॉम्पिटिटिव price पर है। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अतुल गनात्रा ने कहा है कि यह दुनिया में सबसे सस्ता है, जिसके चलते भारत का निर्यात बढ़ रहा है। वहीं बाजार जानकारों को तो यहाँ तक उम्मीद है कि अगर भारतीय कपास वैश्विक बेंचमार्क से छूट पर व्यापार करना जारी रखता है तो व्यापारियों को मार्च में तीन लाख गांठ निर्यात करने की उम्मीद है। साथ ही अमेरिका में आई तेजी के बाद से अब बीजिंग भी भारत की तरफ से खरीदारी कर रहा है। खबर ये भी है कि चीन ने फरवरी और मार्च में शिपमेंट के लिए लगभग तीन लाख गांठों की खरीदारी की है। दरअसल देखा जाए तो वर्तमान में आयातक देशों से निकटता के कारण भारत को संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्राजील से सप्लाई की तुलना में कम कीमतों और कम माल ढुलाई लागत का फायदा हो रहा है। वहीं बाजार जानकारों का ये भी कहना है कि मजबूत मांग के बावजूद भारत ज़्यादा निर्यात नहीं कर सकता, क्योंकि भारत के पास स्टॉक भी कम है और इस साल स्थानीय उत्पादन में भी गिरावट की उम्मीद है। ऐसे में कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अनुसार देश का कपास उत्पादन दो हज़ार तेईस से चौबीस में एक साल पहले से सात दशमलव सात फीसद गिरकर उनतीस दशमलव चार एक मिलियन गांठ हो सकता है, जो कि दो हज़ार सात से दो हज़ार आठ के बाद सबसे कम है। ऐसे में हो सकता है कि निर्यात मांग ज़्यादा हो और भारत के पास उतना कपास सप्लाई के लिए ना हो, तो ऐसे में कीमतों में ज़ोरदार तेजी आने की उम्मीद की जा सकती है। Bureau report, Market Times T V.